स्वागत करता हूं अपनी यूटूब परिवार मरेस स्टड़ी में तो यहां पर बात करने वाले हैं गौवर्मेंट इंजिनियरिंग कॉलेज सिवान के बारे में तो उसके तरफ से कॉलेज के आप देखिएगा तो एक नोटिस आपको फ्लैस होगा जिसमें बोला गया है कि आपका दिवाली और छट पूजा के सुवाफसर पे यहां पर जो भी पढ़ाई है उसे अभी अस्थागित किया गया है मतलब छुट्टी दिया गया है आपका कार अस्थागित रहेगा पठन पाठन का और उसके बाद जैसे ही चार नवंबर को कॉलेज खुलेगा उसका न अपना स्टार्ट होगा जो कि न्यू बिल्डिंग के साथ होगा वो चीज़े जो है यह इस नोटिस में साफ तोर पर बताया गया है यह जो नया वाला जो इंजिनियरिंग कॉलेज खुला है यह टाउन से ज्यादा दूर नहीं है हना एक किसे कह सकते हो कि टाउन में है आप अगर सिवान रेल्वे स्टेशन से बात करोगे तो सिवान जक्सन से या रेल्वे स्टेशन से एप्रोक साथ से आठ किलोमेटर जो है आपका यह पड़ेगा ठीक है बट अगर आप सिवान रेल्वे स्टेशन के बाद एक और स्टेशन है जो कि सिवान का चहरी है ठीक है सिवान का चहरी से बात किया जाए तो सिवान का चहरी से 2-3 किलोमेटर आपका पड़ेगा और वहांसे नज्दीक है में रोड पर मिल कर ऑर यहां पर एक चीज ऎरं बताया गया कि जो लोग फोटल लेंगे क्यूंकि नया जो भवन बनाए गया यानि Node बनाए गया नवंबर को ये किया जाएगा जो जब कॉलेज खुलेगा ठीक है उसमे जो है होस्टल मेंटेनेंस चार्ज छे अजार रुपया देना पड़ेगा आपको 6 महिने के लिए 30 सम्स्ट क्षामिस्टर के लिए याँ थाउजन पर मन्त के हिसाफ से आपको यहां पर लगेगा वही जो लोग अभी फॉर्थ समिस्टर में हैं उनको इस समिस्टर में तीन ही महिना का पैसा लगेगा जो की तीन हजार उनका लगेगा ओके आई होप की यह चीज़े आपको समझ में आई हो चलिए कॉलेज का कुछ बिल्डिंग का इमेज बगेरा देख लेते हैं यह सारी इमेज उस समय के हैं जिस समय वर्किंग प्रोग्रेस पे जो है कॉलेज था ठीक है तो यह आपका है कॉलेज का डिजाइन आप देख सकते हो यह में गेट है ओके यह सारी चीज़े आई होप की यह समझ में आया हो अगर फिर भी कोई डाउट सकता है कोई भी कन्फियूजन रहता है रिगार्डिंग एनिटिंग इवाउट इंजिनिरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेज से रिले